चुनावी घमासान में खबरों को टटोलते टटोलते अब हम पहुंच गए हैं वैशाली। नमस्कार, मैं हूं रंजीत पाठक और आप देख रहे हैं Bihar News की स्पेशल पेशकश चार सवाल। और चार सवाल में अभी हमारे साथ मौजूद हैं सिद्धार्थ पटेल उर्फ चुन्नू पटेल। इनकी जो मेहनत थी वो इस बार रंग लाई है और इन्हें जदयू से यहाँ उम्मीदवार बनाया गया है। आइए इनसे बात करते हैं। सिद्धार्थ जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bihar News में। आ, क्या कहेंगे, सबसे पहले उम्मीदवार बने हैं इसके लिए?
बहुत धन्यवाद। काफ़ी अच्छा लग रहा है। पार्टी ने मुझ पर भरोसा किया और मैं अपने माननीय मुख्यमंत्री जी के जो मुझ पे उन्होंने जो विश्वास किया, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उनके विश्वास पे खरा उतरूं।
तो ये विरासत संभालते हुए दिखेंगे या कुछ अलग नए अंदाज में दिखेंगे इस बार?
मैं शुरू से ही अपने कार्यकर्ताओं और अपने लोगों के बीच रहा हूँ, इसलिए मुझे कभी कोई दिक्कत नहीं हुई काम करने में। नया जो यहाँ के लोगों का की बातें होंगी या लोगों ने भी मुझसे जो उम्मीदें लगा रखी हैं, मैं उनके सहयोग से ही उस सारे कामों को करने का प्रयास करूंगा।
क्योंकि यहाँ से ऑलरेडी जदयू के ही विधायक थे, सिटिंग एमएलए थे और आपने उनका टिकट काटा और अब आप फील्ड में हैं, तो कैसे हुआ ये सब कुछ?
मैं लगभग 18 वर्षों से युवा जदयू का पदाधिकारी रहा हूँ, पार्टी संगठन का कार्य मैं करते रहा हूँ और ये तो नेतृत्व का किस की बातें हैं कि वो अप, किस उम्मीदवार को कहाँ से लड़ाते हैं। मैं पिछले बार भी मैं प्रयासरत था, लेकिन मुझे कहा गया कि अभी आप और काम करें, तो मैं लगातार लोगों के संपर्क में रहा। इस चुनाव में मुझे पार्टी ने मुझ पर अपना विश्वास जताया, मुझे टिकट मिला। मैं उनके विश्वास पर पूरी तरह खड़ा उतरने का प्रयास करूंगा।
एक दो कुछ खास वजह बताइए जिस वजह से आप इस बार मैदान में हैं और टिकट के साथ मैदान में हैं।
खास वजह तो मुझे लगता है कि क्षेत्र वैशाली विधानसभा की जनता जो माननीय मुख्यमंत्री जी के विकास के कार्यों में विश्वास कर रही है और मुझको ही लोग चाह रहे थे कि ये हो, ये पार्टी को लगा कि हाँ मुझे एक नौजवान को आगे बढ़ाना चाहिए, तो मुझे टिकट मिला।
अच्छा, इसे समय की चाल कहेंगे या कुछ चक्र कि आज उंगली पकड़ के चलते चलते आप चाचा इसे कहीं ना कहीं आगे दिख रहे हैं। एक समय था जब आप पूर्णतः तैयारी करते थे, खाना बनाते थे, लोगों को परोसते थे, आज वो थाली आपके सामने है, क्या कहेंगे?
देखिए, ये तो चाचा जी की आप बात कर रहे हैं, वो दूसरे दल में है और कोई भी बच्चा अपने बाप दादा के ही पिता की उंगली पकड़ के ही चलना सीखता है।
वो अलग बात है। आज मैं जहाँ पे हूँ, अपने पार्टी का निष्ठा से काम किया हूँ और मुझे जो टिकट मिली है, पार्टी के निष्ठा की वजह से ही मिली है।
तो वो अगर दूसरे दल में है तो इस इसमें कुछ एक मन में है क्या कुछ सोच कि कहीं इसका कुछ खामियाजा हो, कुछ नुकसान हो जाए, या अंदर खाने में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है?
नहीं, आप लोग को जानकारी होगी कि ये सीट मैं तो एनडीए गठबंधन से हूँ यहाँ पे उम्मीदवार, लेकिन महागठबंधन के तरफ़ से वो भी उम्मीदवार थे और मुझे तो टिकट पहले मिल गया था, वो भी यहाँ से प्रयासरत थे, लेकिन महागठबंधन से टिकट आरजेडी को ना मिलके वो कांग्रेस को गया, इस वजह से वो नहीं लड़े।
चूँकि पूर्व मंत्री वीर सिंह पटेल जी जो आपके आपके चाचा भी हैं आ, उनका एक मजबूत वोट बैंक है यहाँ जनाधार है। लोगों में काफ़ी पकड़ भी है जो पुराने लोग हैं। आप जब आए तो आपने अपनी तैयारी की। शायद पहले से ही आपके दिमाग में था कि कुछ धीरे धीरे करके इसको मजबूत एक जगह बनाना है ऐसा कुछ।
ये तो आपको मैंने पहले ही बताया है कि मैं संगठन का कार्यकर्ता रहा हूँ तो संगठन के आधार पर ही मैंने काम किया है। कोई व्यक्ति विशेष और ये सब नहीं रहा है। जनता दल यू का मैं एक सिपाही रहा हूँ, एक छोटा कार्यकर्ता रहा हूँ तो मैंने जो आज टिकट प्राप्त मुझे हुई है, ये पार्टी के नेतृत्व ने मुझ पर विश्वास किया है और मैं एक छोटा कार्यकर्ता होते हुए भी मैंने सब कुछ काम किया और टिकट मुझे आज मिला vaishali से।
अगर दो टुक पूछें सिर्फ़ हाँ या न में तो पूर्व मंत्री वीर सिंह पटेल जी आ, से आपको अभी इन दिनों नुकसान है या फ़ायदा? अगर स्पष्ट पूछें तो। क्या होने
मैंने <clears throat> मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि वो जिस महागठबंधन में है और मैं एनडीए में हूँ तो मुझे, मैं तो अब जैसे चुनाव जो हम लोग करते हैं, चुनाव लड़ने की बात जो होती है तो लड़ना शब्द कोई बाहु युद्ध ये सब नहीं होता है, ये तो लोकतंत्र की बात है।
जी। बिल्कुल।
मैं अपनी बातों को लेके, अपने पार्टी के उद्देश्यों और विचारों को लेकर जनता के पास जाऊंगा और उनसे अपनी बातों को रखूंगा। उनको अगर मुझ में विश्वास है, मुझे वो पसंद कर रहे हैं, मुझे चुनेंगे।
आ, इन दिनों अगर बात करें तो चुनाव में आप भी हैं और आप अभी जदयू से हैं वो महागठबंधन से हैं तो क्या क्षेत्र में एक दूसरे की बातों को काटते हुए दिखेंगे आप लोग?
मेरे पार्टी का के विरोध में अगर कोई होगा तो मैं तो उसको काटूंगा।
मतलब चाचा जी भी होंगे तो?
पा, पार्टी पहले है, व्यक्ति विशेष उसके बाद है।
और घर?
देखिए, पार्टी की मैंने बात की है, घर से कोई राजनीति नहीं होता है, राजनीति समाज के साथ किया जाता है, घर से नहीं होता है।
जी जी। चलिए अब इससे कुछ अलग बात कर लें राजनीति की बात कर लें। एलजेपी से लोजपा से कितना नुकसान आपको होने वाला है? कहीं ना कहीं तो वोट आएगा ही कटेगा ही।
नहीं, मुझे नहीं लगता है कि वोट कटेगा, क्योंकि देखिए <clears throat> मैं जो थोड़ा सा आवाज़ क्योंकि मैं <clears throat> एक कार्यकर्ता की तरह काम करके आज यहाँ तक पहुँचा हूँ, तो मुझे सारे समाज के सभी जाति धर्म के लोगों में मुझे वोट मिल रहा है।
जी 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 जी।
मुझे कहीं ऐसा नहीं महसूस हुआ कि कोई वोट मेरा कट रहा है।
अच्छा, इतना तो आप मानते हैं कि Bihar की जो राजनीति है वो कमोवेश जातिगत है, यहाँ जाति आधारित वोट होते हैं, भले ही आपकी पकड़ सब जगह हो, तो ऐसी स्थिति में, में आप में किस तरीके की आपकी चल रही है तैयारी?
सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मैं जिस पार्टी से संबंधित हूँ, हमारे नेता <clears throat> माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी सभी जाति धर्मों को के लोगों को लेके आगे चले हैं और हम लोग भी उन्हीं के, क्योंकि हम लोग के वो राजनीतिक गुरु भी हैं, मैं उन्हीं के बताए हुए रास्तों पर चलता हूँ और मैंने पहले भी बताया है कि मेरे साथ सारे समाज के लोग हैं।
अच्छा, ये वीआईपी जो है, तो वीआईपी का भी कुछ वोट यहाँ पे बन रहा है कुछ सीन?
हाँ हाँ, यहाँ वीआईपी के हमारे मेरे ही प्रखंड के जो वीआईपी के जिलाध्यक्ष है वो हमारे गृह प्रखंड के ही हैं और उनका काफ़ी सहयोग मुझे मिल रहा है। हमारे यहाँ जो हमके है संगठन है, वहाँ उनके कार्यकर्ता हैं, वो लोग लगातार मेरे संपर्क में हैं। बहुत सारे माझी भाई आज मेरे साथ घूमने भी गए थे क्षेत्र में।
तो क्षेत्र में जब आप जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, तो क्या मिल रहा है फीडबैक? कौन सा ऐसा मुद्दा है जो इन दिनों बिल्कुल चढ़ा हुआ है, लोग आपसे मांग कर रहे हैं?
एक मुद्दा जो अभी वर्तमान में हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा प्रभावित किया लोगों को, हमारा वैशाली विधानसभा इकतालीस पंचायतों का विधानसभा है, उसमें लगभग सोलह सत्रह पंचायत पिछले दिनों बाढ़ प्रभावित थे, जो हमारे वैशाली ज़िला में नहीं, सरैया जो मुजफ्फरपुर ज़िले में आता है, सरैया प्रखंड में ही झाझा नदी और बाया नदी के बांध टूटने से हमारे इलाके में बाढ़ आती है। तो बाढ़ों बांधों के मजबूती के लिए लोगों का था सुझाव कि आप जब आ जाइए हम लोग के बीच प्रतिनिधि बन के, तो आप इन बांधों की मरम्मत जरूर करवाएं।
और रोजगार?
रोजगार के लिए तो नौजवानों के लिए हमारे मुख्यमंत्री जी ने जितने काम किए हैं नौजवानों के लिए, जैसे स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड हो और और सारी बातें।
क्षेत्रीय मुद्दा होगा क्या, जमीनी बात, जो जो छोटी छोटी बातें बातें होती हैं, जैसे इस बार फसल का हो रहा है नुकसान, जगह जगह जल जमाव है, सब्जी की यहाँ होती थी खेती जो इस बार बिल्कुल नहीं है, तो इसमें कैसे कैसे योजना बना रहे हैं?
जो जल जमाव वाले प्रभावित एरिया है वहाँ तो फसल क्षति का मुआवजा लोगों को दिया जा रहा है, सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। और जहाँ अभी जैसे एक बार में तो सबों को नहीं पहुँच जाएगा, वो फेज़ वाइज लोगों को मिल रहा है।
हाँ, एक अंतिम सवाल, अगर आमने सामने होते हैं आप अपने चाचा वीर सिंह पटेल से, तो रिएक्शन कैसा रहेगा, बॉडी लैंग्वेज, ताकि ये जो क्षेत्र है यहाँ के भी लोग देखना चाहेंगे, सोच रहे होंगे, क्योंकि आप ही सब कुछ संभाल रहे थे, काफ़ी समय से आप सब कुछ संभाल रहे थे, वो निश्चिंत थे और अब उनकी नींद कहीं ना कहीं थोड़ी सी खलल पड़ी है, मानते हैं इस बात को ना?
जैसे मैंने आपको पूर्व में ही बताया कि वो दूसरे दल में है और मैं एनडीए का एक कार्यकर्ता हूँ।
तो आज के हमारे खास कार्यक्रम में हमारे मेहमान थे सिद्धार्थ पटेल उर्फ चुन्नू पटेल। आ, कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो यहाँ कमोबेश चाचा भतीजे की एक आ, लड़ाई की सीन दिख रही है जो मर्यादित लड़ाई होने की संभावना है। अगली मुलाकात फिर एक नए शख्सियत के साथ होगी, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।